नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। दोस्तों आज आपके लिए लेकर आए हैं rajasthan board कक्षा पाँचवीं का जो इंग्लिश का जो पेपर होने वाला है 2023 बोर्ड एग्जाम के लिए, उसके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पेपर लेकर आए हैं। दोस्तों अगर आपको 2023 बोर्ड एग्जाम में दोस्तों अच्छे नंबर लाने हैं तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वह सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि rajasthan board कक्षा पाँचवीं में आपको अंग्रेजी विषय के अंदर दोस्तों अच्छे नंबर मिल सकें। तो देखिए दोस्तों आपका जो पेपर है वो 80 नंबर का आने वाला है एंड ढाई घंटे का टाइम आपको दिया जाएगा। पहला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पर है, आपको वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से देखना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है कि choose the correct word from the following which has a different sound of the underlined letter. यहाँ पर आपको डिफरेंट साउंड बताना है। तो इसमें क्या दे रखा है, देखो पहले जो ये लेटर दे रखे है ना, यानी ये क्या ये वर्ड दे रखा है, इसमें जो, जो लेटर यहाँ पर अंडरलाइन कर रखा है उसको आपको पहले पढ़ना है। यानी पहली बात तो पहले आपको पूरा पढ़ना है। देखो ये कैसा निकल रहा है, ये निकल रहा है कट, ठीक है, ये क्या निकल रहा है पुट, ठीक है, ये निकल रहा है बट एंड ये निकल रहा है दोस्तों शट। अब आप बताओ इन चारों में से सबसे अलग कौन सा होगा। देखो ये कट आ रहा है, ये बट आ रहा है, ये शट आ रहा है, यानी कि इसमें अ की ध्वनि आ रही है, लेकिन यहाँ पर देखो पुट में क्या आ रही है, इसमें ऊ की ध्वनि आ रही है। तो सबसे अलग कौन सा होगा दोस्तों, सबसे अलग अपना कौन सा हो जाएगा, पुट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या भर देंगे दोस्तों, बी ऑप्शन भर देंगे। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि choose the similar meaning to, uh, meaning for the given word beautiful. देखो ब्यूटीफुल का सिमिलर मीनिंग यानी कि इसका समानार्थी, इसका पर्यायवाची बताना। देखो ब्यूटीफुल का मतलब क्या होता है, सुंदर, ठीक है, तो सुंदर होता है। तो यहाँ पर सुंदर को क्या कहते हैं, सुंदर को कहते हैं दोस्तों प्रीटी, है ना, ये है ना प्रीटी, तो प्रीटी यानी option number A. Clear. Next है, अ, देखो Ram and Shyam are my friends. देखो राम और श्याम मेरे मित्र हैं और वे मेरी मदद करते हैं। तो दोस्तों ये क्या है, ये प्लूरल है, दो यानी कि दो जन है तो क्या हो गया, प्लूरल लगे, तो प्लूरल के क्या आता है, ही नहीं आता, सी नहीं आता, अस नहीं आता, दे आता, ठीक है। यहाँ पर दे का यूज़ करेंगे, D is the correct answer to this question. Next question is on your screen. यहाँ पर दे रखा है कि महेश रामन, देखो यहाँ पर फिल इन the blanks दे रखी है, Raman went to the market. तो महेश और रमन, देखो यहाँ पर दो व्यक्तियों को जोड़ा इन्होंने, दो सब्जेक्ट को एंड से कनेक्ट किया गया है, तो यहाँ पर महेश एंड रमन यहाँ पर आंसर आ जाएगा, तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। ओके दोस्तों, इसकी पीडीएफ आपको मैं बता दूंगा आपको कहाँ से डाउनलोड करनी है। तो दोस्तों rajasthan board कक्षा पाँचवीं के मॉडल पेपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्राप्त करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, गूगल पर सर्च करना है आर एन स्टडी मसाला, ठीक है दोस्तों, क्या सर्च करना है, आर एन स्टडी मसाला, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। And R N study masala search करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा, RBSE board exam 2023। And यहाँ पर देखिएगा आपको मिलेगा RBSE class 5th model paper 2023। आपको सिंपली इस लिंक पर क्लिक कर देना है। इस लिंक से क्लिक करेंगे तो आपके सामने सभी सब्जेक्ट के मॉडल पेपर अवेलेबल है, जहां से आप पेपर दोस्तों चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो हमारा अगला क्वेश्चन दे रखा है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि fill in the blanks to make, देखो make the correct sentences with the help of words. यहाँ पर सेंटेंस को सही करना है, जैसे कह दे रखा है माय फादर, अब यहाँ पर देखो ये फिल इन द ब्लैंक्स से दे रखा है me to take to the fair today, यानी दोस्तों मेरे पिताजी ने मुझे आज यानी कि फेयर यानी मेला देखने यानी कि चलने का बोला, यानी कि उन्होंने प्रॉमिस किया, तो प्रॉमिस यानी वादा किया, यानी मेरे पिताजी ने वादा किया कहाँ पर चलने के लिए, मेले में चलने के लिए, तो यहाँ पर प्रॉमिस भर देंगे। नेक्स्ट है विद द हेल्प ऑफ, यहाँ पर किसकी मदद से, I clean my room daily, मैं अपना रूम क्लीन करता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर देखो डस्टबिन भी है, ब्रूम भी है, तो यहाँ पर दोस्तों ब्रूम यानी कि झाड़ू होता है, तो झाड़ू की मदद से मैं अपना जो है कमरा क्या करता हूँ, साफ करता हूँ। क्लियर है। और जो कचरा होता है वो डस्टबिन के अंदर डाल देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fill the blanks with the proper alphabet and complete the following words. यहाँ पर देखो ये आपको क्या करना है, जो बीच में इसमें जो अक्सर जो खोया हुआ है उसको पढ़ना। देखो इसमें क्या कलर की स्पेलिंग, तो कलर की स्पेलिंग होती है C O L O U R S, तो यहाँ पर क्या मिसिंग है, इसमें ओ मिसिंग है तो ओ भर देंगे। अब देखो ड्रिंक, ड्रिंक का मतलब पीना, तो डी आर आई एन के, तो यहाँ पर क्या मिसिंग है दोस्तों, डी आर आई एन इसमें मिस्टेक है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए एन कर देंगे। नेक्स्ट है विलेज, विलेज में दोस्तों क्या आता है, वी आई एल एल ए आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिसिंग था, ओ मिसिंग था, यहाँ पर एन मिसिंग था, और यहाँ पर दोस्तों क्या मिसिंग है, ए मिसिंग है, तो इस प्रकार से भर देंगे। नेक्स्ट है make the new words by adding suffix full and ly, suffix को ऐड करना, तो यहाँ पर देखो ये क्या लाउड है, तो लाउड, लाउड के साथ में क्या जोड़ेंगे, एल वाई जोड़ेंगे तो क्या बन जाएगा, लाउडली बन जाएगा, यानी कि दोस्तों क्या हो गया, बहुत ही जोरदार आवाज़ से। केयर, तो केयर यानी कि किसी की देखभाल करना, तो यहाँ पर फुल हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, केयरफुल अपना बन जाएगा। क्लियर है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, आर एन स्टडी मसाला से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगला क्वेश्चन दे रखा है स्ट्रक्चरल आइटम्स दे रखे हैं, जैसे यहाँ पर fill the blanks with with appropriate words given in the brackets, यानी उचित विकल्प का उचित जो है वर्ड का चयन करना है जो ब्रैकेट में दे रखे हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि राजू, अब यहाँ पर क्या आएगा, a letter to his father, तो राजू क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ में वर्ब कौन सी आती है, सिंगुलर आती है। तो राजू एक क्वेश्चन है, तो यहाँ पर क्या लगेगा, राइट्स, क्या लगेगा दोस्तों, यहाँ पर आएगा राइट्स, तो क्यों एस ई एस लगे पीछे ना, तो यहाँ पर writes a letter to his father. Next question है कविता, अब यहाँ पर क्या रहा है कि म्यूजियम येस्टरडे, तो देखो येस्टरडे यानी कविता कल म्यूजियम गई थी, म्यूजियम गई थी, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, वेंट आ जाएगा, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म का यूज कर देंगे। नेक्स्ट है the king in the palace, तो किंग यानी दोस्तों लेट यानी कि रहा था, यानी पुराने समय की बात हो रही है, यानी कि कोई कहानी थी उसके अंदर बता रहा है। तो देखो लिविंग तो होगा नहीं भाई, अगर यहाँ पर वर्ब आती है दोस्तों इज आर या एम आती है ना तो हम उस वर्ब के साथ में I N G form use करते हैं। लेकिन यहाँ पर किंग के साथ में हेल्पिंग वर्ब I N G नहीं दे रखी है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्या आ जाएगा, लिव्ड आ जाएगा। नेक्स्ट है द चिल्ड्रन आर, अब क्या कर रहे हैं, इन द ग्राउंड। तो यहाँ पर चिल्ड्रन देखो आर आ गया, आर मतलब ये क्या है, एक हेल्पिंग वर्ब है, तो इज आर एम के साथ में वर्ब की I N G form use करते हैं, तो प्लेइंग यानी कि बच्चे बाहर खेल रहे हैं ग्राउंड में। ओके दोस्तों, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है arrange the jumbled letter to make a meaningful words. ये देखो जम्बल्ड यानी कि दोस्तों देखो ये उल्टे पुल्टे मीनिंग यहाँ पर दे रखी है, जो स्पेलिंग है ना वो उल्टे पुल्टे दे रखी है। तो देखो यहाँ पर जो है कि आपको पता लगाना है किसकी स्पेलिंग है, आपने कहा ये टीचर की स्पेलिंग, तो T E A C H E R ये टीचर स्पेलिंग हो जाएगी। फिर देखो टाइगर की स्पेलिंग जो गलत दे रखी है तो T I ji E R ऐसी होती है। एंड ये किसकी, apple, A P P L E. Clear है? तो इस प्रकार से आप इसको करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर अप्रोप्रिएट वर्ड भरना है जो ब्रैकेट में दे रखा है, ठीक है। ऑलवेज हेल्प, किसकी हेल्प करनी चाहिए, टू क्रॉस द रोड, यानी कि रोड को पार करने के लिए, सड़क को पार करने के लिए हमेशा किसकी हेल्प करनी चाहिए, क्या शॉपकीपर की, क्या दुकान, दुकानदारों की हेल्प करनी चाहिए या फिर ओल्ड पीपल। तो दोस्तों बूढ़े व्यक्ति हैं, जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, उनकी मदद करनी चाहिए, तो यहाँ पर ओल्ड पीपल आ जाएगा। नेक्स्ट है green lights tell us to, यानी दोस्तों जो ग्रीन लाइट्स होती है यानी हरी बत्तियाँ क्या करती है, हमें किसके बारे में बताती है, हमें जब हरी बत्ती होती है जब रोड पर, ठीक है, जो पॉइंट पर होता है तो उस पर क्या करता है, उसमें हमें चलना चाहिए होता है। नेक्स्ट है we should keep our place, यानी हमारा जो स्थान है उसको क्या रखना चाहिए, गंदा रखना चाहिए या फिर साफ रखना चाहिए, अपने कहा साफ रखना चाहिए, तो क्लीन इसका आंसर हो जाएगा। ब्रश योर टीथ, अब अपने जो है दांतों को साफ करो, कब करना चाहिए हमें, वीकली या फिर डेली, यानी कि सप्ताह में एक बार करना चाहिए या फिर डेली यानी रोजाना करना चाहिए, आपने कहा सर रोजाना करना चाहिए। क्लियर है दोस्तों, चलिए यानी डेली इसके अंदर आ जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर fill in the blanks in the passage using the word from the given bracket, यानी जो ब्रैकेट में जो चार शब्द दे रखे हैं इस चार शब्द को यहाँ पर आपको भरने हैं। तो यहाँ पर एक जो है फेस्टिवल है, दिवाली का फेस्टिवल, तो देखिएगा Diwali is the festival of lights, Diwali किसका त्यौहार है, लाइट्स का त्यौहार है, यानी कि लाइट का जो है त्यौहार है। तो यहाँ पर दोस्तों हम इसका क्या करेंगे, यूज़ कर देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों क्या आ जाएगा दोस्तों, फेस्टिवल यहाँ पर फर्स्ट में भर देंगे, इसमें जो यहाँ पर फेस्टिवल आ जाएगा। नेक्स्ट है कि पीपल डेकोरेट दियर हाउस, यानी जो है लोग अपने घर को सजाते हैं, ठीक है। ईट स्वीट, देखो eat sweets and burst crackers, तो दोस्तों यहाँ पर कौन खाते हैं मिठाइयाँ, बच्चे मिठाई खाते हैं। Children eat sweets and burst breakers, यानी सॉरी क्रैकर, जो क्रैकर होते हैं ना, यानी बर्ड्स का मतलब जलाते हैं, क्या जलाते हैं, फटाके फोड़ते हैं। नेक्स्ट है new clothes are put on, यानी कि नए नए कपड़े क्या करते हैं, पहने जाते हैं। तो यहाँ पर ये फर्स्ट नंबर पर, सेकंड नंबर पर, या जो बचेगा वो लास्ट नंबर पर, फोर नंबर पर। एवरीवन इज हैप्पी, हर कोई खुश रहता है। तो यहाँ पर इस दिन जो है हर कोई खुशी रहता है, यानी जो है क्या करता है, फटाके फोड़ता है, नए कपड़े पहनता है, मिठाई खाता है और अपने एक दूसरे व्यक्ति से मिलता है, ठीक है, वार्तालाप करता है, हथैयाँ करता है, तो सब कुछ यहाँ पर हो जाएगा अपना answer. Next question is on your screen, reading comprehensions and textual questions. देखिएगा read the following passage and answer the questions, यहाँ पर आपको करना है फॉलोइंग क्वेश्चंस।
जैसे एक देर का है पैसेज, ठीक है। Once there lived a man, lived a man named Roshan Lal, एक जो है रोशन लाल नाम का व्यक्ति रहता था। He loved cats, cars sorry ना। He used an old car that could run only at the speed of a cycle. यानी वो पुरानी कार यूज़ करता था जो कि एक साइकिल की स्पीड होती है ना उतनी ही चल पाती थी। तो इस प्रकार से आप पैसेज दोस्तों मैं यहाँ पर छोड़ रहा हूँ ना, जितने भी ग्रामर के क्वेश्चन हैं वो मैं करा रहा हूँ, बाकी पैसेज क्या करना है, पैसेज में आपको देखा देख नकल करनी होती है, क्लियर है। तो देखिए why did Roshan Lal save money, save money कैसे किया, ये आपको इनके जो आंसर है ना ये पैसेज में मिल जाते हैं। अब देखो what did Roshan Lal love, भाई रोशन लाल किसको मतलब प्यार करता था, प्रेम करता था, तो देखिएगा ही लव्ड कार्स, वो कारों को पसंद करता था। तो इस प्रकार से आपको बन बताने, ठीक है। Why did Roshan Lal get dressed carefully, सारे क्वेश्चंस आपको बन जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, देखो ये क्या दे रखा है यहाँ पर देखिएगा कि ऑपोजिट बताना, देखिए यानी कि ऑपोजिट का मतलब विपरीत, उसका विलोम शब्द बताना। तो यहाँ पर देखो न्यू का क्या हो जाएगा, ओल्ड हो जाएगा, ठीक है। एंड स्लोएस्ट, तो स्लो का मतलब क्या होता है, बहुत स्लो होता है, यानी कि धीमे होता है, तो इससे क्या कहेंगे, स्पीड कह देंगे, या फिर और क्या दे रखा है, enough money to buy the fastest. देखो स्लोएस्ट का क्या हो जाएगा, फास्टेस्ट, ठीक है। ये कौन सी डिग्री है, ये आपकी सुपरलेटिव डिग्री है। तो स्लोएस्ट का क्या हो जाएगा, स्लोएस्ट का विपरीत क्या हो जाएगा, फास्टेस्ट, स्लो और फास्ट, ओके। चलिए तो ये दोनों क्वेश्चन भी अपने हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर आप सारे कर लेना। फिर से ये क्वेश्चन दे रखा कि read the passage and answer the questions given below, फिर से आपको इसके आंसर करना है। What qualities did Ritu live, अब देखो रितु के बारे में यहाँ पर आपको दे रखा है। यहाँ पर क्वेश्चन दे रखा कि read, read the passage and answer and give the opposite of the following words. देखो रिच, रिच का मतलब क्या होता है, धनी व्यक्ति, धनवान व्यक्ति, तो इसका उल्टा क्या होगा, गरीब व्यक्ति, तो क्या कहेंगे उसे, poor, P O O R. Next है ये आर है ना, आर। नेक्स्ट है बिग, बिग का क्या होता है, बड़ा, तो इसे क्या स्मॉल कहेंगे, क्या है दोस्तों, इसे स्मॉल कर देंगे। नेक्स्ट है write the plural from the given word, given words, sorry following words. देखो गर्ल, गर्ल यानी एक वचन तो क्या कहेंगे, इसे एस लगा देंगे तो क्या बन जाएगा, गर्ल्स बन जाएगा। क्लियर है दोस्तों। नेक्स्ट है काउ, काउ यानी गाय, तो एस लगाने से क्या बन जाएगा, बहुत सारी गायें। फैमिली, तो फैमिली क्या हो जाएगा, families, F A M I L I E S. अब आप कहेंगे सर कि यहाँ पर तो हमने दोनों में एस लगाया, लेकिन यहाँ पर हमने क्या कर दिया है, थोड़ा चेंज किया है। क्या चेंज किया है, इसमें आई ई एस लगाया है, तो इसमें एस आया है और इसमें आई ई एस आया, ये क्या डिफरेंस है। तो देखिएगा जिस भी शब्द के अंत में वाई आता है ना, तो वाई का प्लूरल बनाने के लिए हमें वाई को कन्वर्ट करना पड़ता है आई ई एस में। तो यहाँ पर देखो F A M I L, फिर आई की वाई की जगह हमने क्या लिखा है, आई ई एस को इसमें बदला है, तब ये इसका करेक्ट क्या बन गया, करेक्ट इसका प्लूरल फॉर्म में बन गया है। तो फैमिलीज इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर आपके देखिएगा इक्कीसवां प्रश्न दे रखा है जो कि राइटिंग का रहने वाला है। Imagine you are Asha Yasis, write letter to your friend inviting him और her to attend your sister's marriage. Sister की मैरिज आपको अटेंड करनी है, एक लेटर आपको लिखना है। या फिर अथवा वाला सवाल मिलेगा आपको। Imagine you are Divya Dinesh studying in government upper primary school Kota in class 5th. Your grandmother is very ill and she is alone at home. Therefore you can, uh, you cannot go to school. Write an application to your headmaster to grant you leave for 2 days. यानी आपकी दादी जी बीमार है, इसलिए वह यानी वह घर पर अकेली है, इसलिए आप स्कूल जा नहीं सकते, तो आपको अपने हेडमास्टर को एक एप्लीकेशन लिखनी है 2 दिन की छुट्टी के लिए। तो दोस्तों आप ये दोनों में से अगर आपको लेटर आता है तो आप लेटर करेंगे, या फिर अगर आप चाहते हैं कि मैं एप्लीकेशन अच्छे से लिख सकता हूँ, उससे अच्छे से डिस्क्राइब कर सकता हूँ, तो आप एप्लीकेशन लिख सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूर नहीं कि आप दोनों लिख लें, क्योंकि यहाँ पर और का मतलब क्या होता है, अथवा वाला, यानी कि इन दोनों में से एक क्वेश्चन को क्या करना है, सही करना है, एक क्वेश्चन आपको करना है, ऐसा नहीं कि आप दोनों ही क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि complete the story a hung fox hungry fox with suitable words given bracket. यानी एक दोस्तों यहाँ पर जो भूखी लोमड़ी है उसकी कहानी को कंप्लीट करना है आपको। ये वर्ड्स दे के ये आउटलाइन की मदद से आप, अ, इन्हें, अ, यानी ये जो कंप्लीट करना बस, यानी इसमें फिल करना है तो आप फिल इजीली कर सकते हैं। इसका डिटेल सॉल्यूशन आपको नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करा दिया जाएगा। या फिर आप अथवा वाला सवाल ये भी कर सकते हैं कि look at the picture given below, write, uh, so write 4 sentences based on given picture. यानी 4 सेंटेंस लिखने हैं इस, इस, अ, यानी पेज को, सॉरी ये जो चित्र दे रखा है इस चित्र को आप पहले देखेंगे एंड देखने के बाद में दिमाग में क्या आता है, इस चित्र को आप देखकर इस पर आपको क्या लिखने हैं, सेंटेंस लिखने हैं, 4 वाक्यों का निर्माण करना है। तो ये भी आपका अथवा वाला सवाल है। अगर आपको कहानी अच्छे से आती तो कहानी भर दीजिएगा, या फिर आप इस चित्र को देखकर इसके वाक्य आप कर सकते हैं। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत ईजी होने वाला है। अगर आपको इस पेपर का डिटेल में सोल्यूशन चाहिए तो कमेंट करना, नेक्स्ट वीडियो में आपको पेपर का संपूर्ण सॉल्यूशन करवा देंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना है, जिससे कि rajasthan board कक्षा पाँचवीं की रिगार्डिंग आपको ऐसे ही मॉडल पेपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों मिल सके। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, जिससे कि आपका डाउट का यानी कि सॉल्यूशन हो सके। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद और वंदे मातरम।